भारती सूटिंग टीम ने एक और इतिहास रज़ दिया है फिर से इंडिया की विमेन ने साबित कर दिया कि वो मर्दों से कम नहीं है भारती टीम ने मिक्स डबल में शांदार प्रदसन करते हुए ब्रॉंज मिडल अपने नाम कर लिया है मनु भाकर और सरब जोट की जोड़ी ने एक नया इतिहास रज़ दिया है इंडिया की विमेन जिस तरह से पूरी दुनिया के अंदर अपनी मनोपनी बना रही अपनी विमेन इंपार्मेंट के जोहर दिखा रही है लेकिन अगर पाकिस्तान की बात करें तो हमारी विमेन क्यों जो है इंटरनेशनल फॉरम से बहुत जादा दूर है अब उनके साथ जो उनके स्पांसर कौन है वो वो उनके अमबानी फैमली उनके साथ आई इंडिया के विमेन मैडल हासिल कर लिया हमारी विमेन को जादा तर देखे तो बचे पैदा करने में लगाया हुआ हम जगह पर इस वक्ता ओलम्पिक्स की बहारे हैं हमारे एथलीट्स एक तो अफसोस के साथ के सिर्फ साथ है उस स्कूल में खड़ा हूँ जहां पर मनू भ और कई न कई वो भी मतलब पहले ही राउंड से बाहर होने की खबरें सामने आ रही हैं बहुत जादा कोशिशों के बावजूद जो है वो कुछ बड़ा अभी तक अचीव कर नहीं पाया है वो उनको पते है कि इंडिया को ये बंदा ये लड़की ये लड़का तो इंडिया क्यों आगे जाता इंडिया ने इन्वेस्मेंट की है या के यंग टैलेंट की बात करें मनू भाकर की बात करें आज उलम्पिक्स के अंदर फॉस्ट पॉजिशन हासिल की फॉस्ट मैडल हासिल किया इंडिया के विमन मैडल हासिल कर रिया हवा हमारी विमन को ज्यादा तर देखे तो बचे पैदा करने में लगाया हुआ है आपने बिलकुल सही कहा था क्योंकि आपको पता है कि यहां पे तो एक बेरोज़गारी है ना तो यही काम है और तो कुछ नहीं है पाकिस्तान में कि ब्ला काम की आइप फुर्त कुम को और यहां रही है यह थो saktu यह यह चो यह पक्राद कंटिणीग टिल्किन आपकी रगगारा मर से दॉक्राइब यह में ड़ोक्टर हूँ उयुआ आप नर्स है अच्छा ठीक हो गया आपने खुद कितनी शादिया क्यों कि और कितने बच्छे में तो दोश्रादिय की और बारव अच्छे माशा अल्ला अभी प्लैनिंग है मजीद मजीद प्लैनिंग हमें इंडिया से सीखना चाहिए उनके विमन ओलम्पिक्स में मेडल जीत रही हैं और हम अपनी विमन से क्या सर्विसेज ले रहे हैं नहीं नहीं हमने तो बहुत कंट का स्तिर्यूसण में मतलब हमने कितने का इतनने हैं क्ट्रिग्शन लेना खैथ उफिस्से क्याра मुल्क थदितРЕखी करेगा ने नसल जए नहीं जगा आधादी मेरलबादकें यह इतने नग्तीजर हो चाहिए होगी को 2 दुनिया से पाकिसान अब निकार के लोग भापनी प अपार्मेंट की बात करे हमारी विमेंट जो है उस तरह से परफॉर्म करती दिखाई नहीं देरी क्या वज़ाइं हालाके हमारे विमेंट में टैलेंट है यह थी कहना हमारे में टैलेंट के लिए इंडिया से में इनको अगर परिवाइड करें सर्विस बाल करें इनको पैसे दें तो यह इन्शालाद रखी कर सकते हैं हमारी इसलिए मारी नसल पिछे हैं हमारा कोई फीमेर जामेल ना आगे बढ़ने सकता है किसी लिए इंडिया जो है अपने अथलीट्स को फसिलिटी दे रहे हैं पैस एक तरफ तमाम जगा पर इस वक्त ऑलम्पिक्स की बहारे हैं हमारे एथलीट्स एक तो अफसोस के साथ के सिर्फ साथ हैं और कई ना कई वो भी मतलब पहले ही राउंड से बाहर होने की खबरें सामने आ रही हैं बहुत जादा कोशिशों के बावजूद जो है वो कुछ ब आते हैं उलम्पिक्स और अगर पच्छिस करोड लगबग पच्छिस करोड की अबादी है मुल्किया और अगर उसमें से साथ खिलाडी जाते हैं उलम्पिक मुकाबलों में और इतनी बड़ी अबादी के मुल्क में अगर इस संजीत की का यह आलम हो के सिर्फ साथ खिलाड सता के नहीं है उस मायार की खेल के खेल पेश नहीं कर पा रहे हैं कोई आखरी नंबर पर रहा है कोई बलकर जो भी आ रहे हैं आखरी नंबर पर यह आ रहे हैं अगर देखा जाए तो हकोमती सता पर ओलम्पिक्स पर कोई बहुत जादा गोर नहीं किया जाता लोग चार साल के बाद उसके बारे में बात भी करते हैं लेकिन मजमुवी तो और पाकिस्तान में वो खेलों का वो महौल नहीं है जिसके जरी आप दुनिया का मुकाबला कर सकते हैं और यही आपको अलम्पिक में नदर आ रहा है कि अगर आपके स्विमर हैं अगर आपके शूटर्ज हैं अगर आपके जितने भी तीन ये चार तो मेरा खैला पाकिस्तान वो खेले हैं जिन में शरीक हो रहा है और अगर उनमें सब में आप अगर अपनी कारकरणगी देखते हैं तो यही है आखिर में आरे हैं मेडल जीते हैं या नहीं जीते हैं वो जो घूमने पिर ने गए हैं गूम पिर के वापस आ जाएंगे दर असल खेल मेरे ख्याल से दो मुमाले को या जितने भी मुलक एक दूसरे के साथ जुड़ते हैं उनको जुड़ने वाला खेल होता है बहुत ऐमियत रखता है और ओलम् खेल का हमारे जो हम स्पोर्ट जिसमें हम जाना चाहरे हैं तो पिर आपको एथलीट से मिल सकते हैं लेकर आगर आप यहां पर देख रहे हैं कि जहां जो साथ लोग वहां पर गए हैं वो भी कुछ नहीं कर पा रहे हैं तो फिर तो आप समझें कि बस आपका हर खेल ही दिन हमें जैसे प्रिजेंट करना चाहिए वैसे हमारे पास अथलीट नहीं है अगर अथलीट आता है तो उसको वो चीजें वो सभूलियात नहीं दी जाती ठीक है बैसिकली पाकिस्तान का सिस्टम डीपली इतना ज्यादा क्राइसिस वाली साइट पे चला गया है कि कोई भी इन बहुत बड़ी चीवमेंट है इंडिया का ये समयले वज़े शौरत है वज़े पहचान है कि हमेशा इंडिया जो है वो अपने टैलन को आगे लेके आता है जो मेरिट बे आता है उसी को आगे लेके आते हैं तो ये बहुत बड़ी चीवमेंट है और जितनी इसकी तर टारी की जाए उतनी ही काम